Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज फिर एक नई जानकारी भरी वीडियो के साथ आपके पास आ गया हूं, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि हमें कैसे देखना है कि हमारा labour Welfare board का कंट्रीब्यूशन हुआ है कि नहीं हुआ है। दोस्तों, इसमें आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिसमें दिखाने वाला हूं कि इंडस्ट्री वर्कर को कैसे चेक करना है, कंस्ट्रक्शन वर्कर को कैसे चेक करना है कि उनका जो कंट्रीब्यूशन होता है labour वेलफेयर में वो हुआ है कि नहीं हुआ है। तो दोस्तों, इस पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो से जुड़े रहिए। नए हैं तो हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी भरी वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं।
दोस्तों, अपना labour वेलफेयर का कंट्रीब्यूशन डिटेल देखने के लिए सबसे पहले हमें गूगल पर सर्च कर लेना है LWF। दोस्तों, LWF जैसे ही आप सर्च करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है, जहाँ पे इसका पहला ही जो लिंक आ जाता है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट के लिए आता है, जिसके आप मैं हाईलाइट करके दिखा दे रहा हूँ। इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे राइट साइड में user login for e services. दोस्तों, यहाँ पे आपको मैं बता दूँ, अगर आप कंस्ट्रक्शन वर्कर हो तो आपको फोर्थ ऑप्शन में आना होता है, और अगर आप इंडस्ट्री वर्कर हो तो आपको थर्ड ऑप्शन में आना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, third option welfare board beneficiary और fourth option HBOCW board beneficiary login. दोस्तों, इसका आपको बहुत ध्यान रखना है। मैं यहाँ पे आपको बता दूं, उसके आगे कोई डिफरेंस नहीं होता है, सिर्फ जो भी डिफरेंस होगा वो आपको यहीं पे करना होगा अगर इंडस्ट्री वर्कर है और कंस्ट्रक्शन वर्कर है तो। तो उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे इस इंटरफेस पे पहुँच जाते हैं, जहाँ पे आपको लॉगिन करना होता है। तो अपनी लॉगिन डिटेल दोस्तों यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। लॉगिन डिटेल फिलअप करने के बाद जो कैप्चा बॉक्स में शो कर रहा है वो फिलअप करना है। उसके बाद नीचे सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक कर लेना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपकी आईडी यहाँ पर लॉगिन हो जाती है। लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन ऊपर देख रहे हैं कंट्रीब्यूशन डिटेल, आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी यहाँ पे सारी कंट्रीब्यूशन डिटेल आपको दिखा देगा। जैसे इसमें आपको दिखा रहा है यहाँ पे लास्ट के ईयर्स में कंट्रीब्यूशन नहीं हुई है 2022 में भी और 2023 में भी, जबकि यहाँ पर ये वर्किंग है। तो दोस्तों, इसमें इनको नुकसान क्या होता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे मैंने आपको दिखा दिया कि इसमें ऐसा डिटेल है। अब जिनका फिलअप रेगुलर बेसिस पे हो रहा है उनका क्या दिखाता है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ ऊपर आके इसे लॉग आउट कर लेता हूँ। लॉग आउट करने के बाद मैं यहाँ पे कोई दूसरी आईडी दोबारा से अपना ओपन कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे लॉगिन पेज पे आ गया हूँ। यहाँ पे लॉगिन डिटेल एंटर कर लेता हूँ। दोस्तों, मैं किसी दूसरी आईडी का लॉगिन डिटेल एंटर कर रहा हूँ। यहाँ पे जैसे मैं लॉगिन डिटेल एंटर करता हूँ, नीचे एक सबमिट का ऑप्शन आता है कैप्चा फिलअप करने के बाद, जिस पर मुझे क्लिक करना होता है। जैसे मैं क्लिक करूँगा मेरा यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा दोस्तों, जैसे कि आप इंटरफेस में देख पा रहे होंगे। जैसे मैंने लॉगिन करा मेरे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। यहाँ पे मैं आ जाता हूँ कंट्रीब्यूशन डिटेल। दोस्तों, कंट्रीब्यूशन डिटेल पे क्लिक करने के बाद मैं नीचे आ जाता हूँ। नीचे आने के बाद आप दोस्तों देख लेंगे यहाँ पर कि मेरी सारी यहाँ पे जो भी फिलअप जो भी डिटेल्स हैं वो मेरे यहाँ पे दिख रही हैं आपको कि मेरा 2022 तक का पूरा कंट्रीब्यूशन कर दिया गया है और मेरा 2023 का अभी रह रहा है। तो दोस्तों, आपका 2-3 महीने के लिए कोई समस्या नहीं है, यहाँ पे 1-2 महीने अपडेट होने में भी लगते हैं, तो इसलिए आप निश्चिंत रहेंगे। मेरा यहाँ पे पिछले साल का पूरा अपडेटेड है। अब मैं यहाँ पे स्कीम पे अप्लाई करने आता हूँ तो मेरे को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी।
लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपका अगर कंट्रीब्यूशन पूरी तरीके से नहीं हुआ है तो आपको वहाँ पे समस्या आती है, आप वहाँ पे कोई भी स्कीम अप्लाई नहीं कर पाते हैं। उसके लिए मैं आपको एक नई आईडी से जो मैं आपको दिखा रहा था, जिस पहली आईडी में जहाँ पे कंट्रीब्यूशन नहीं किया गया था वहाँ पे क्या प्रॉब्लम आती है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं लॉगिन मैंने जो कर रखी थी आईडी से मैं लॉग आउट कर लेता हूँ और फिर से मैं वही पुरानी आईडी ओपन करके आपको दिखा देता हूँ जिसमें मेरा कंट्रीब्यूशन पूरा नहीं हुआ था और मेरे को क्या प्रॉब्लम आ रही थी। तो मैं दोबारा से लॉगिन पेज पर आ गया हूँ दोस्तों। अपनी लॉगिन डिटेल मैं यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ। एंटर करने के बाद नीचे जो कैप्चा आपको शो कर रहा है बॉक्स में वो मैं फिलअप कर लूँगा। ये चीज़ें फिलअप करने के बाद नीचे सबमिट का जो ऑप्शन आ रहा है मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। जैसे ही मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ मैं रिडायरेक्ट हो जाता हूँ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लॉगिन पेज पे, जहाँ पे आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे फिर से मैं आगे कंट्रीब्यूशन डिटेल में और यहाँ पे नीचे मैं दिखा देता हूँ आपको मेरा कंट्रीब्यूशन किस प्रकार का है। यहाँ पे मेरे को जो लास्ट ईयर का कंट्रीब्यूशन है 2022 का, उसमें कुछ नहीं दिया गया है। यहाँ पे मेरा 2021 का पूरा फिलअप है लेकिन 2022 का कुछ नहीं है। तेईस का भी अपडेट होने में समय लगेगा, इसलिए उसकी कोई बात नहीं है। लेकिन जब मैं स्कीम वाले पेज पे अप्लाई करने के लिए आता हूँ तो यहाँ पे मेरे को साफ-साफ दिखा दिया जाता है you are not eligible to apply on welfare scheme due to contribution payment pending from your management. मतलब आपकी कंपनी के द्वारा आपका जो कंट्रीब्यूशन है वो अभी यहाँ पे पेमेंट नहीं किया गया है, इसलिए आप स्कीम अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैंने बता दिया है कि किस प्रकार से हमें चेक करना हमारा कंट्रीब्यूशन हुआ है कि नहीं हुआ है। ये जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इस जानकारी से अगर आपको थोड़ी सी मदद मिली हो तो हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी भरी वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।